नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पाँच मार्च, रविवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। अरबपति अमेरिकी उद्यमी और परोपकारी बिल गेट्स ने शनिवार को राजधानी दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की और कहा कि वो स्वास्थ्य विकास और जलवायु परिवर्तन के शमन दमन जैसे क्षेत्रों में भारत की प्रगति से पहले से अधिक उत्साहित हैं। गेट्स ने कोविड महामारी से निपटने में भारत की व्यवस्थाओं की सराहना करते हुए कहा कि वो मोदी की बात से सहमत हैं कि वैक्सीनेशन के लिए कोविन ऐप पूरे विश्व के लिए उपयोगी है। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के बाद गेट्स ने ट्वीट कर भारत की अपनी यात्रा पर अपने उद्गार साझा किए। उन्होंने लिखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मेरी बातचीत ने स्वास्थ्य विकास और जलवायु के क्षेत्र में भारत द्वारा की जाने वाली प्रगति के बारे में पहले से अधिक आशावान बना दिया है। भारत ये दर्शा रहा है कि जब हम नवाचार में निवेश करते हैं तो क्या से क्या संभव हो जाता है। मुझे उम्मीद है कि भारत इस प्रगति को कायम रखेगा और दुनिया के साथ अपने नवाचारों को साझा करेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि सरकार आमजन को उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवाएं और शिक्षा उपलब्ध करवाने के लिए प्रतिबद्धता से काम कर रही है। राजस्थान में बाईस हजार करोड़ रुपए स्वास्थ्य के क्षेत्र में खर्च किए जा रहे हैं, जो बजट का सात पॉइंट चार फीसदी है, जबकि अन्य राज्यों में औसतन छह प्रतिशत बजट स्वास्थ्य पर खर्च किया जा रहा है। ये राज्य सरकार की मंशा को दर्शाता है। सीएम गहलोत ने कहा कि सरकार हर जिले में मेडिकल और नर्सिंग कॉलेज बनाने का काम कर रही है। हाल ही में राजसमंद, प्रतापगढ़ और जालौर में मेडिकल कॉलेज खोलने के लिए एक हजार करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। सीएम अशोक गहलोत शनिवार को जयपुर के सवाई मानसिंह चिकित्सा महाविद्यालय के प्लैटिनम जयंती समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि नए उप स्वास्थ्य केंद्रों, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों के खुलने से राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं का बेहतरीन नेटवर्क तैयार हुआ है। इससे अंतिम व्यक्ति तक स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच सुनिश्चित हुई है। राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल के विरोध पर सीएम अशोक गहलोत ने प्राइवेट अस्पतालों पर तंज कसा। गहलोत ने कहा, प्राइवेट अस्पताल कमाई करने के दस तरीके निकाल लेते हैं, लेकिन फिर भी राइट टू हेल्थ बिल का विरोध कर रहे हैं। हम राइट टू हेल्थ बिल ला रहे हैं, लेकिन इसका कुछ प्राइवेट सेक्टर डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। इन्हें विरोध नहीं करना चाहिए, आप लोग भी इन्हें समझाइए। गहलोत शनिवार को जयपुर के एसएमएस मेडिकल कॉलेज के प्लेटिनम जुबली समारोह में बोल रहे थे। गहलोत ने कहा, लोग समझ नहीं पा रहे हैं, ये बिजनेस नहीं है। संविधान में प्रावधान है कि शिक्षा और स्वास्थ्य कोई धंधा नहीं है, ये सेवा का काम है, इसलिए इन्हें ट्रस्ट और सोसाइटी बनानी पड़ती है। इतना पैसा कमाते हैं, फिर भी वे इस बिल का विरोध कर रहे हैं। हमने उन्हें समझाने का प्रयास किया है, आज नहीं तो कल समझ जाएंगे। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje के जन्मदिन के उपलक्ष्य में जयपुर के भाजपाइयों का विरोध प्रदर्शन चर्चा का विषय बन गया। राजस्थान सरकार के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग और चित्तौड़गढ़ जिला प्रभारी मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने बीजेपी पर तंज कसते हुए इसे पूर्व सीएम का अपमान कहा। साथ ही कहा कि केंद्र सरकार राजस्थान से पूर्व मुख्यमंत्री राजे को पूरी तरह से निपटाना चाहती है।
मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राज्य सरकार की बजट घोषणाओं के लाभ के बारे में बताने के लिए जुड़े थे। बजट घोषणाओं के लाभ बताने से पहले ही उन्होंने आज जयपुर में हुए विरोध प्रदर्शन को लेकर केंद्र सरकार के बारे में चर्चा करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि 4 मार्च को vasundhara raje का जन्मदिन सालासर में मनाने का फैसला किया था। इसी दौरान प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने 4 मार्च को ही विरोध प्रदर्शन की डेट फिक्स कर दी। 5 मार्च को भी तो कर सकते थे। इससे ये साबित होता है कि दिल्ली के इशारे पर vasundhara raje को पूरी तरह से निपटाने की तैयारी की जा रही है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ मानहानि का दावा किया है। शेखावत शनिवार दोपहर दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचे और दावा पत्र पेश किया। केंद्रीय मंत्री ने संजीवनी घोटाले में उनके परिवार के बारे में की गई बयानबाजी को केस का आधार बनाया है। दरअसल गहलोत ने 21 फरवरी को सचिवालय में बजट की समीक्षा बैठक के बाद कहा था कि संजीवनी घोटाले में गजेंद्र सिंह के मां-बाप, पत्नी सहित पूरा परिवार शामिल है। वहीं इस मामले में गहलोत ने कहा, अफसोस ऐसे घपलेबाज को पीएम ने मंत्री बना रखा है, ये कैसे मंत्री रह सकता है। संजीवनी घोटाले में गजेंद्र सिंह पर गहलोत लंबे समय से आरोप लगा रहे हैं। गहलोत गजेंद्र सिंह पर सरकार गिराने के षड्यंत्र के मुख्य किरदार होने के आरोप भी लगाते रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि अडानी समूह ने राजस्थान और गुजरात की जनता को धोखा देकर महंगे दामों में बिजली बेची है। आपके राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने संवाददाता सम्मेलन में शनिवार को कहा कि अडानी ने सिर्फ एक ही सरकार को धोखा दिया है। उन्होंने सिर्फ 1 लाख करोड़ की कोयला चोरी नहीं की है, बल्कि राजस्थान सरकार और गुजरात की जनता को भी धोखा दिया है। श्री सिंह ने कहा कि ये जानकारी भारत सरकार के ऊर्जा मंत्रालय द्वारा लिखी गई चिट्ठी पर आधारित है। राजस्थान में भारतीय जनता युवा मोर्चा ने राजधानी जयपुर में पेपर लीक और बढ़ती बेरोजगारी के खिलाफ राज्य सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। विरोध प्रदर्शन में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया, उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र सिंह राठौड़ सहित कई पार्टी नेता एवं कार्यकर्ता इसमें शामिल हुए। मुख्यमंत्री आवास का घेराव के लिए आगे बढ़ते हुए सिविल लाइंस फाटक पहुंचे, जहां उन्हें पुलिस ने रोक लिया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने आगे बढ़ने की कोशिश करने पर उन्हें रोकने के लिए पुलिस ने पानी की बौछारें छोड़कर उन्हें रोका। डॉक्टर पूनिया एवं राठौड़ और अन्य को भी हिरासत में ले लिया। हालांकि बाद में उन्हें अन्य स्थान पर छोड़ दिया गया। आम आदमी पार्टी के नेताओं, विधायकों और कार्यकर्ताओं ने दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की रिहाई को लेकर शनिवार को प्रदर्शन किया। इस दौरान राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने कहा कि हमारी लड़ाई सड़क से लेकर संसद तक जारी रहेगी। न्यायालय का हम सम्मान करते हैं। नरेंद्र मोदी सरकार की तानाशाही अपने चरम पर पहुंच चुकी है। देश और दिल्ली के दो सबसे अच्छे योग्य मंत्रियों को केंद्र ने गिरफ्तार करके रखा है। वो मनीष सिसोदिया जो लाखों बच्चों को बेहतरीन शिक्षा दे रहे हैं, उनको जेल में डाल दिया है। वहीं अडानी लाखों करोड़ों का घोटाला करता है, उसके जहाज में मोदी घूम रहे हैं। ये फर्क देश के एक एक नागरिक को समझ में आ रहा है। इन कार्रवाइयों से दिल्ली के काम और आम आदमी पार्टी रुकने वाली नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के ब्रिटेन के कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में दिए संबोधन पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि कांग्रेस के शासन में एक लाख फोन टैप कराने वाले विदेशी धरती पर भारत को नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं, जो वो आरोप लगा रहे हैं उनकी जांच में कोई सहयोग नहीं करते हैं। भाजपा के प्रवक्ता डॉक्टर संबित पात्रा ने कहा कि आज भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, पूरा विश्व प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व का लोहा मान रहा है, तो वहीं दूसरी ओर देश के प्रमुख विपक्षी पार्टी के नेता राहुल गांधी विदेश में जाकर कह रहे हैं कि हिंदुस्तान बर्बाद हो गया है। दिल्ली की एक विशेष अदालत ने आबकारी नीति में कथित अनियमितता के आरोप में गिरफ्तार पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की केंद्रीय जांच ब्यूरो की हिरासत शनिवार को दो दिन बढ़ा दी। सीबीआई ने सिसोदिया को गिरफ्तार करके 27 फरवरी को विशेष अदालत में पेश किया, जहां उन्हें 4 मार्च तक के लिए सीबीआई हिरासत में भेज दिया गया था। सिसोदिया ने शुक्रवार को सीबीआई की इसी अदालत में नियमित जमानत की याचिका दायर की थी। अदालत में जमानत याचिका पर दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद सीबीआई को अगली सुनवाई 10 मार्च तक अपना जवाब दायर करने को कहा है। पुष्कर में चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय होली महोत्सव की शनिवार शाम पुष्कर सरोवर के ब्रह्म घाट पर महाआरती से शुरुआत हुई। राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष धर्मेंद्र राठौड़ ने महाआरती की। इसके बाद ब्रह्मा मंदिर स्थित ब्रह्म वाटिका एम्फी थिएटर में भजन संध्या होगी। इसमें प्रतिष्ठित शास्त्रीय गायिका विद्या शाह प्रस्तुति देंगी। धर्मेंद्र राठौड़ ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की मंशा थी कि पुष्कर में ब्रह्मा जी का मंदिर है, ये सब दुनिया में जानते हैं। पुष्कर की होली भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फेमस हो, इस कड़ी में ये कार्यक्रम आयोजित हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय होली महोत्सव का जो आगाज हुआ है ये एक ऐतिहासिक है। जयपुर के मानसरोवर में बने सिटी पार्क में अब घूमने के लिए एंट्री फीस देनी होगी। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड इसके लिए बीस रुपए शुल्क निर्धारित किया है। ये शुल्क 9 मार्च को लागू होगा। हालांकि सुबह मॉर्निंग वॉक करने आने वालों को सुबह 9 बजे तक एंट्री फ्री रहेगी, इसके बाद एंट्री फीस लगेगी। इतना ही नहीं, इस पार्क में pre wedding film serial shoot करने के भी पैसे देने होंगे। Housing board commissioner Pawan Arora ने बताया कि सिटी पार्क में हर रोज 25 से तीस हजार लोग घूमने आते हैं। पार्क को विश्व स्तरीय और आकर्षक बनाए रखने के लिए रखरखाव और देखभाल बेहद जरूरी है। मेंटेनेंस अच्छा हो, इसके लिए हमने 9 मार्च से आने वाले हर विजिटर्स पर शुल्क लेने का फैसला किया है। कुछ दिनों की गर्मी के बाद शनिवार को bikaner में हल्की बूंदाबांदी ने ही मौसम सुहाना कर दिया। दो बार रुक रुक कर हुई बारिश से शहर तरबतर हो गया। वहीं गांव में फसलों ने बरसाती पानी का स्वाद चख लिया। उम्मीद की जा रही है कि इस बार तेज गर्मी के साथ बारिश भी अच्छी होगी। किसान इस बारिश को अच्छे जमाने का संकेत बता रहे हैं। शनिवार सुबह से ही bikaner में रिमझिम का सिलसिला शुरू हो गया। दोपहर छह बजे तक तीन बार बारिश से शहर थोड़ा थोड़ा भीगा। करीब सुबह छह बजे, दोपहर दो बजे और फिर शाम को करीब छह बजे हुई हल्की बारिश ने हवाओं को ठंडा कर दिया।
कांग्रेस सरकार के खिलाफ भारतीय जनता युवा मोर्चा के विधानसभा घेराव कार्यक्रम में जोधपुर के युवाओं ने भी जोश दिखाया। जोधपुर शहर, देहात, दक्षिण और उत्तर जिले से हजारों की संख्या में कार्यकर्ता जयपुर पहुंचे। कार्यकर्ताओं और पुलिसकर्मियों के बीच कई बार झड़प हुई। पुलिस ने पानी की बौछारें चलाई और लाठियां भांजी तो इसमें जोधपुर के दो युवा कार्यकर्ता चोटिल हो गए। जोधपुर से अलग अलग मंडल वार कार्यकर्ता की टोली जयपुर पहुंची थी। जिला कलेक्ट्रेट में शनिवार को कैबिनेट मंत्री परसादी लाल मीणा ने प्रेस वार्ता की। इस दौरान मंत्री मीणा ने जहां राज्य सरकार की उपलब्धियों को गिनाया, इस दौरान मंत्री मीणा ने कहा कि केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ मानहानि का दावा किया है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचकर दावा पत्र पेश किया। संजीवनी घोटाले में उनके परिवार के बारे में की गई बयानबाजी को उन्होंने केस का आधार बनाया है। चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा ने कहा कि संजीवनी घोटाले में कई पीड़ित भीख मांगने को मजबूर हैं। मंत्री गजेंद्र सिंह और उनके कई परिजन इसमें आरोपी हैं। ऐसे में वे पीड़ितों को उनका पैसा लौटाने की जगह कोर्ट में मानहानि का दावा कर रहे हैं। ये बड़े शर्म की बात है। उन्होंने कहा कि उनको चाहिए कि वे मानहानि के दावे की जगह पीड़ितों को जल्द उनका पैसा लौटाकर राहत दें। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।